गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल।
हे गाइस अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, हम भी बहुत अच्छे हैं।
I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, हम भी बहुत अच्छे हैं।
मैं हूं रानिया और हम आ गए हैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर।
मैं हूं रोहन।
उस वीडियो का टाइटल है ghazwa e Hind Controversy। तो देखते हैं ये वीडियो कैसे होने वाली है। आप लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना।
ये गाइस, इस वीडियो में मतलब इस टॉपिक में वीडियो बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि नॉन मुस्लिमों को बहुत ज्यादा भड़काया जाता है ghazwa e hind के नाम से कि मुसलमान नॉन मुस्लिमों को मार डालेंगे, ठीक है, उन्हें फोर्स कन्वर्जन करवा देंगे, ठीक है, बहुत ज्यादा। और ये नेता लोग खासकर करते हैं, खासकर मीडिया करती है। सो, देखते हैं इसके बारे में क्या बताया गया है इस्लाम में। सो, बहुत इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है, तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के।
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन, अम्मा बाद। ghazwa e hind का सवाल एक ऐसा सवाल है जिसमें दोनों तरफ आपको कंफ्यूजन दिखाई देगा। एक तरफ आपको कुछ ऐसे मुस्लिम्स मिलेंगे, खास तौर पर आजकल के कुछ यूट्यूबर्स, जो ghazwa e hind की हदीसों को बताकर हिंद पर ghazwa यानी कि जंग होने वाली है जिसकी पेशनगोई हदीसों में दी है, ऐसा कहते हैं। दूसरी तरफ आपको कुछ ऐसे लोग मिलेंगे कि मुस्लिम्स ghazwa e hind करने वाले हैं, उनकी हदीसों में आया है। आइए आज इस सवाल को फेस टू फेस देखते हैं। ghazwa e hind की हदीसों को अगर हम देखें तो हम उसे दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। एक तरफ इस तरह की हदीस जैसे सौबान रदियल्लाहु अन्हु की हदीस है, या इसी तरह की मिलती जुलती अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु की हदीस है। इन हदीसों में ghazwa e hind का जिक्र है, लेकिन यह जिक्र नहीं है कि ये कयामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे उस जमाने की बात है, ऐसा जिक्र नहीं है। दूसरी तरफ वो हदीसें हैं जिसके अंदर आता है कि ईसा अलैहिस्सलाम जिस जमाने में आएंगे उस जमाने की बात है कि तब ये ghazwa होने वाला है। आइए शुरू करते हैं। जो पहले किस्म की हदीस है ये हदीस हसन है, साबित शुदा है, लेकिन जो दूसरी किस्म की हदीसें हैं वो सब ज़ईफ है, जैसा कि मैं आपके सामने रखने वाला हूं। हम पढ़ते हैं इस हदीस को, इसाबतानी मिन उम्मती अहरज़हुम अल्लाहु मिनन नार, मेरी उम्मत के दो गिरोह ऐसे होंगे जिन्हें अल्लाह ताला जहन्नम की आग से महफूज कर देगा। पहला इसाबतुन तग़ज़ुल हिंद, वो गिरोह जो हिंद पर ghazwa करेगा। व इसाबतुन तकूनु मा ईसा इब्न मरियम, और दूसरा गिरोह वो जो ईसा इब्न मरियम के साथ होगा। यहां पे एक बात वाज़ेह हो जानी चाहिए कि ईसा अलैहिस्सलाम के साथ में जो जिक्र है इसका यह मतलब नहीं है कि ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे तब उसी दौर के अंदर ये ghazwa hind होगा, ये बात नहीं है। मिसाल के तौर पर आप इस हदीस को देख सकते हैं, उदुत सित्तन बैन यदई साआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया छह चीजों को गिन लो इससे पहले कि कयामत आए, उनमें से एक है मेरी मौत, दूसरी चीज है बैतुल मक़दिस की फतेह, और उसके बाद जो कई चीजें जो जिक्र की उसमें ऐसी चीजें भी है जो कयामत से पहले आने वाली है। अब एक हदीस के अंदर ही है लेकिन टाइम गैप उसके अंदर हम देख सकते हैं।
तो यहां पर यह बात वाज़ेह हो गई कि इस हदीस के अंदर दो बातें साथ में जिक्र है, उसका मतलब यह नहीं है कि वो उसी टाइम पीरियड में होने वाला है। ghazwa e hind की हदीस के ताल्लुक से इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह अपनी किताब अल-बिदाया व निहाया में लिखते हैं कि मुसलमानों ने ghazwa किया हिंद पर मुआविया रदियल्लाहु अन्हु के ज़माने में 44 हिजरी में। इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह और दीगर कई उलमा ने कहा है कि जो पेशन गोइयां इस हदीस में वो ऑलरेडी पूरी हो चुकी है। इब्न कसीर और दीगर उलमा इकराम ने मोहम्मद इब्न कासिम रहमहुल्लाह का जिक्र किया है, जिन्होंने क्रिश्चियन एरा के एतबार से देखें तो 711 से 715 के पीरियड में सिंध में जंग लड़े थे और उस जंग का पूरा बैकग्राउंड आप चांचनामा, जिसमें सिंध और हिंद की तारीख का ये एक अथॉरिटेटिव डॉक्यूमेंट है, उसके अंदर आप देख सकते हो कि उस जमाने के अंदर क्या हुआ था, किस वजह से जंग हुई थी और किस तरह का जुल्म था उस एरिया के अंदर, जो वहां का जो राजा था उसके ताल्लुक से क्या बातें मिलती है आप खुद देख सकते हैं। तो सवाल यह उठता है कि जब मोहम्मद इब्न कासिम रहमहुल्लाह जब इस जंग के लिए गए तो क्या इस हदीस के अंदर जो पेशन गोई मिलती है कि हिंद में ghazwa होगा, क्या यह पेशन गोई पूरी हो गई या नहीं हो गई? यहां पर मैं चाहता हूं कि आप एक बात को नोट करें। हदीस के अंदर जो अल्फाज है इसाबतुन, एक गिरोह, तो ये एक गिरोह की बात हो रही है। इसमें कहीं ये बात नहीं निकलती है कि हर बार जब भी ऐसे कुछ अल्फाज इस हदीस के अंदर मौजूद नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम के साथ भी इसाबतुन, उनके साथ भी एक गिरोह होगा। और प्रूफ के तौर पर मोहम्मद इब्न कासिम रहमहुल्लाह के जमाने के सिक्के भी मौजूद है जिसके अंदर क्लियरली आप अल हिंद लिखा देख सकते हैं। उनके बाद इब्न कसीर ने महमूद बिन सुबुक्तकिन अल गजनवी का जिक्र किया है, जिन्हें हम महमूद अल गजनवी कहते हैं, और उनकी सत्रह जंगें तो मशहूर है। तो ये पेशन गोई ऑलरेडी पूरी हो चुकी है। जब कोई पेशन गोई ऑलरेडी पूरी हो चुकी है तो उसका हवाला लेकर आज के लोगों को उकसाना क्या सही है? मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की हदीस है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नकुम सतफ्तहून अल मिस्र, कि यकीनन अन करीब तुम मिस्र फतेह करोगे। मिस्र यानी कि इजिप्ट उमर रदियल्लाहु के जमाने में ही फतेह हो चुका। अब अगर कोई इस हदीस को बताकर यह कहे कि आज मिस्र पर हमला करेंगे और इसी हदीस को बताएंगे, तो क्या यह सही होगा? जब वो पेशन गोई पूरी हो चुकी है तो इस तरह किसी पेशन गोई का हवाला देकर इस तरह से मिस्र पर हमला करना क्या सही होगा? यहां एक बात मैं बता दूं कि सिर्फ मुस्लिम्स के मुतालिक पेशन गोइयां नहीं है कुरान हदीस में, बल्कि आप अगर सूरा रूम पढ़े तो पेशन गोई में आप देख सकते हैं कि रूम की फतेह का जिक्र है, यानी कि रूम, रोमन एम्पायर जो बिजांटाइन एम्पायर था उस जमाने में, उनकी कामयाबी के ताल्लुक से पर्शियन एम्पायर के ऊपर उसकी पेशन गोई सूरह रूम में है। बहुत बुरी शिकस्त के बाद रूमी बिजांटाइंस फिर कामयाब हुए, जिसका एक्सपेक्टेशन उस जमाने में किसी को नहीं था, खुद रूमियों को नहीं था। हिंद के ghazwa के ताल्लुक से भी आप देख सकते हैं कि उस जमाने में इतने दूर के गजवे का कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकता था। आपके सामने ऐसे भी मुल्क हैं जहां कोई मुस्लिम फौज नहीं गई। अब ऐसा हो सकता था कि हिंद में भी कोई फौज नहीं आती, लेकिन हिंद के गजवे का जिक्र है और यह बात खुद एक टाइप का मिरेकल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चीज की बहुत पहले से पेशनगोई की थी। अगली बात यह कि क्या आपको पता है उस जमाने के हिंद में क्या पाकिस्तान भी शामिल था? वो जमाना नहीं, आप ये मैप देखिए, ब्रिटिश जमाने का मैप है, इसमें भी आप देख सकते हैं हिंदुस्तान में पाकिस्तान भी शामिल है। लेकिन आज बाज गिरोह हिंदुस्तान के खिलाफ जंग लड़ने के लिए ghazwa e hind की हदीस बताते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हिंद के अंदर पाकिस्तान भी शामिल था। कोई ताज्जुब की बात नहीं है कि ऐसे गिरोह भी है जो पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ जंग करते हुए सेम ghazwa e hind की हदीस वहां फिट करते हैं। अब आइए दूसरी किस्म की हदीसों की तरफ बढ़ते हैं। इन हदीसों में यह जिक्र है, जैसे मिसाल के तौर पर हीना यंसरिफूना फयजिदून इब्न मरियम बिशाम, कि जब ghazwa e hind के बाद ये फौज लौटेगी उनकी मुलाकात ईसा इब्न मरियम से होगी शाम में। अब ये टाइप की जो हदीसें हैं आप देख सकते हो, उसकी टोटल तीन सनदें मिलेगी। पहली सनद के अंदर आप देख सकते हैं कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से सफ़वान बिन अम्र ने बयान किया है, दरमियान में एक रावी मिसिंग है और ये रावी कहीं हमें नहीं मिलता, इस रावी की कोई डिटेल नहीं मिलती। दूसरी हदीस तो सफ़वान बिन अम्र ने डायरेक्टली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया है, यानी कि दो दो रावी बीच के मिसिंग है और वलीद बिन मुस्लिम जैसे मुदल्लिस रावी भी मौजूद है, इस वजह से यह हदीस तो सख्त ज़ईफ है। तीसरी हदीस तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही नहीं है, ये काबुल अहबार की हदीस है और काबुल अहबार इजरायली रिवायात बयान किया करते थे। काबुल अहबार से भी सही सनद से नहीं है, वहां पे भी एक मिसिंग नरेटर है, कमजोर नरेटर है। तो इन शॉर्ट ये दूसरी किस्म की हदीसें साबित नहीं होती। जो लोग ये हदीसों को बयान करते हैं वो लोगों को यह भी बताना चाहिए कि ये हदीस किसी भी सही सनद से नहीं मिलती। हजारों हदीसें सही सनद से मिलती है, लेकिन ये हदीस सही सनद से नहीं मिलती। उनको यह भी बताना चाहिए कि इसके अंदर मिसिंग नरेटर है और ये बात साबित नहीं हो रही है, ये भी साथ साथ में बताना चाहिए। दूसरी बात यह कि कुछ लोग कहते हैं कि मुसलमान ghazwa e hind करेंगे, कत्ले आम करेंगे, फोर्स कन्वर्जन्स करेंगे। तो मैं उन्हें ये बात बता दूं कि सबसे पहले तो ghazwa e hind हो चुका, आगे फिर से होने वाला है, उसकी कोई दलील नहीं है, उसकी हदीस सनदन साबित नहीं है। दूसरी बात यह कि इस्लाम के अंदर एक मासूम जान का कत्ल करना ऐसा है जैसे कि सारे इंसानों का कत्ल कर दिया। ये कायदा था, ये कायदा है और ये कायदा कयामत तक रहेगा। तीसरी बात यह कि इस्लाम के अंदर फोर्स कन्वर्जन की इजाजत ही नहीं है, ये कायदा था, है और यही रहेगा। कुछ लोग इस टॉपिक के साथ कयामत से पहले इमाम मेहदी की जो जंग होगी उसको भी जोड़ देते हैं। हदीस के मुताबिक कयामत की अभी कई निशानियां आनी बाकी है और अगर आप देखोगे तो सारे मजहबों में दुनिया की एंडिंग की एक अंडरस्टैंडिंग होती है। मिसाल के तौर पर बाइबल में बताया गया है कि बाकी सारे दूसरे धर्म खत्म हो जाएंगे। अब कोई ये बात को कहकर आज के किसी क्रिश्चियन पर जुल्म करे तो क्या ऐसे ही होगा? उसी तरह हिंदुइज्म में कल्कि अवतार के आने के बाद दूसरे धर्मों का विनाश होगा।
ये माना गया है, लेकिन ये बात बताकर किसी जगह पर कोई अगर किसी हिंदू पर जुल्म करे तो वो सही नहीं होगा। आखिरी बात मैं आप सबसे ये अपील करता हूं कि किसी भी चीज की इंफॉर्मेशन हासिल करने में पूरी इंफॉर्मेशन हासिल करिए, उसके सोर्सेज से हासिल करिए, उसके जो फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं उनसे हासिल करिए। हम सबको नफरतों से बचकर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ रहना चाहिए। हम सब इंसान हैं, हमारा एक इंसानी ताल्लुक है। मैं आप सबको दावत देता हूं कि आप इस्लाम को भी उसके ऑथेंटिक सोर्सेज से स्टडी करें। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलाम।
सो गाइस, ये था वीडियो, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो था। तो ये था पूरा कंट्रोवर्सी ghazwa e hind का। बहुत से ऐसे नेता हैं, बहुत से नॉन मुस्लिम ऐसे हैं जो ghazwa ghazwa e hind को लेकर बहुत ज्यादा मुसलमानों को बदनाम करते हैं, इस्लाम को बदनाम करते हैं, ठीक है। बोलते हैं कि यार ghazwa e hind होना अभी बाकी है, कयामत से पहले मुसलमान जो है, जो नॉन मुस्लिम है उनका पूरा खात्मा कर देंगे, उनको खत्म कर देंगे और फोर्सफुली कन्वर्ट कर लेंगे, मुसलमान बनाने की बना लेंगे उन्हें, नॉन मुसलमानों को। तो यार ये कहना बहुत गलत बात है। और ghazwa e hind हो चुका है जैसे कि हदीसों में लिखा हुआ है, लेकिन क्या करते हैं लोग जो नॉन मुस्लिम है उन्हें भी पढ़ना चाहिए इस्लाम के बारे में। जैसे कि हम भी रिएक्शन दे दे के जान रहे हैं कि यार जो मुसलमान को, मुसलमानों को गलत बोला जाता है, इस्लाम को गलत बोला जाता है, ऐसा इस्लाम नहीं है, ऐसे मुसलमान नहीं है। हाँ, कुछ मुसलमान हैं जो कि गलत काम करते हैं, ठीक है, लेकिन उनका वो पर्सनल मैटर रहता है, ठीक है, उनसे इस्लाम का लेना देना कुछ नहीं रहता है।
जैसे कि हर धर्म में ब्लैक शिप होते हैं, वैसे ही हर कम्युनिटी में होते ही हैं, लेकिन उसको इस्लाम से जोड़ना ये बिल्कुल गलत बात है।
गलत बात
और ये बिल्कुल परफेक्ट वीडियो थी क्योंकि ये ये वाला जो टॉपिक है बहुत ज्यादा चलता है। जैसे कि इंडियन मीडिया का एक स्क्रीनशॉट भी दिखाया है इन्होंने, तो हमारी मीडिया का तो मतलब कोई ईमान नहीं है, वो पैसे के लिए बिक चुके हैं और वो कुछ भी फालतू की चीजें खास तौर पे मुसलमानों को बदनाम करने के लिए, टीआरपी के लिए दिखाते रहते हैं।
चलता टीआरपी के लिए।
तो ये सारी चीजों को मैं यही बोलूंगी कि लोगों को पढ़ना चाहिए। जैसे बाकी धर्मों में लिखा हुआ है वैसे ही इस्लाम की भी चीजें जो बेसिक है, जो जो सही सोर्स जो बताता है उससे जाके आपको पढ़ना चाहिए, ना कि ये जो फालतू के लोग हैं जो एक्स मुस्लिम बन के बैठे उनकी बातों में आके आपको बिल्कुल भी नहीं सुनना चाहिए, क्योंकि ये लोग पैसे से सिर्फ इनको मतलब है और ये गलत चीजें लोगों तक पहुंचाते हैं।
सो गाइस, ये था वीडियो। आप लोगों का क्या कहना है जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना।
और अगर आप इस वीडियो पे न्यू होंगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना, इन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव यू गाइस।